नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। और आज की क्लास में मैंने आपको कहा था ना कि बहुत कुछ बदलाव होकर के आएगा। blood relation एक ऐसा टॉपिक है जिसमें बच्चों के क्वेश्चंस बहुत गलत होते हैं, बच्चा बहुत कंफ्यूज होता है। ये आपको भी मालूम है कि blood relation में बच्चे को लगता है कि यार कैसे ग्राफ बनाएंगे, कैसे क्या करेंगे, किस तरीके से क्वेश्चंस को टैकल करना है, और बहुत सारे प्रैक्टिस करने के बाद भी बच्चे से क्वेश्चन गलत हो जाते हैं। लेकिन अब कभी गलत नहीं होगा भाई, ठीक है, क्योंकि आप अब rankers gurukul से रीजनिंग गुरु विक्रमजीत से पढ़ोगे और किस तरीके से किस क्वेश्चन के किस टाइप में कैसी ट्रिक और कैसे कंसेप्ट लगाने हैं ये सब हम बात करेंगे। गुड इवनिंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हो सुमन, तमन्ना, गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। सारे बच्चे एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, जिसने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया जल्दी से फटाफट एक बार व्हाट्सएप स्टेटस लगा लो, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो। चलो सर, फ्री में होगा या पेड? भाई यूट्यूब पे तो फ्री में ही है ना, यूट्यूब पे कब से पेड होने लगा है? फ्री में ही तो है भाई। ठीक है, चलो तो भाई अब शुरुआत करते हैं। देखो बच्चे, अलग-अलग टाइप्स होती हैं, अलग-अलग चीजें होती हैं। अब किस किस टाइप के सवाल कैसे कैसे आए हैं सारे हम 2023-22 के सवाल करेंगे, ठीक है। किस किस टाइप के सवाल बने हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि blood relation बड़ा अच्छा टॉपिक है, बहुत ढंग से समझ में आएगा, ठीक है। तीन टाइप के सवाल बनते हैं, एक पॉइंटिंग वाले, दूसरा ये नाम वाले, और तीसरा कोडेड वाले। कोडेड वाले कौन से? देखो नाम वाले ये होते हैं, और एक आपको मैंने बताया पॉइंटिंग वाले, जैसे पॉइंट करके इंट्रोड्यूस करके, पॉइंटिंग टुवर्ड्स ए फोटो, किसी के बारे में परिचय दे दिया, ठीक है, इंट्रोड्यूस कर दिया वो। और एक आपका कोडेड वाले, जैसे ये बोल दिया कि टी प्लस यू का मतलब है टी यू की माता है। एक इस टाइप के सवाल बनते हैं, ठीक है, एक इस टाइप के सवाल बनते हैं, ये टाइप रहती है। तो शुरुआत करते हैं हम इस टाइप से, सारी टाइप मैं आपकी कवर करवाऊंगा, ठीक है, उसकी आप टेंशन मत लो। चलो अब ये टाइप में चलो अब देखो इन सवालों में करना क्या है। नहीं एप्लीकेशन पे रिकॉर्डेड नहीं, लाइव चला है बिल्कुल। ब्लड संबंध, रक्त संबंध है भाई, ये रक्त संबंध है। हम्म, रक्त संबंध चैप्टर को बहुत डिमांड कर रहे थे आप, तो रक्त संबंध चैप्टर के लिए एक बार लाइक कर दो सारे। आ जाओ, देखो इस टाइप की टाइप जो है बड़ी आसान है, जो कि सीएचएसएल में सेकंड शिफ्ट में पूछी गई है। H is sister of Y, H Y की बहन है। देखो बच्चे याद रखना, जो सेम जनरेशन के लोग होते हैं वो सेम बिल्डिंग में आते हैं। सेम बिल्डिंग में आना मतलब बराबर होते हैं, हम उम्र होते हैं, यानी कि एच बहन है आई की, एच बहन है आई की, यानी कि एच और आई का ग्राफ ऐसे बनेगा कि एच आई की बहन है। अब एच बहन है तो एच फीमेल हुई, फीमेल को मैं माइनस से और मेल को मैं प्लस से इंडिकेट करूंगा। देखो एच बहन है तो आई बहन भी हो सकती है, वाई भी, नहीं, भाई भी हो सकता है, बहन भी हो सकती है, भाई भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं बच्चे। और अगर ये दोनों हो सकते हैं ना, तो एक बात तो समझ में आई कि अभी इसका जेंडर डिसाइड नहीं करेंगे, ये मेल है या फीमेल अभी डिसाइड नहीं करेंगे। H is sister of I, H I की बहन है, एच इज यानी कि एच आई की बहन है, एच आई की बहन बन गई। बी एच की माँ है, बी एच की माँ है, B is mother of H, B H की माँ है। अब एच की माँ बना दो। अब माँ बाप पिता पेरेंट्स जो होते हैं वो ऊपर वाली बिल्डिंग में आते हैं बच्चे, पेरेंट्स जो होते हैं वो ऊपर वाली बिल्डिंग में आते हैं। बी एच की माँ है तो बी माँ है, ठीक है, बी एच की माँ है तो बी माँ है। उसके बाद J is daughter of R, ठीक है, J is daughter of R, J R की पत्नी है, ठीक है, जे आर की पत्नी है। अब देखो यहां पर आर नहीं है तो कोई नहीं, आर और जे भी नहीं है तो उसको मत रिलेट करो, पहले ग्राफ अलग-अलग परिवारों का बना लो। भाई बी एच आई का एक अलग परिवार है और जे और आर का अलग परिवार बना दो, बाद में डिसाइड कर लेंगे। J is daughter of R, J R की बेटी है, अब जे आर की बेटी बोल दिया। अब उसके बाद I is the sister of J, I J की बहन है। अब देखो ये अलग परिवार बनाया था हमने, जे आर की बेटी है, बेटी मतलब नीचे, ठीक है। अब आई जे की बहन है, अब ये दोनों परिवार मिलने वाले हैं।
अब तक दो परिवार लग रहे थे बट अब एक बन जाएंगे। आई जे की बहन है, आई बहन है जे की, आई जे की बहन है तो जे यहां कर दिया, आई यहां कर दिया, आई जे की बहन है। अब एच पहले ही बहन थी, आई भी बहन बन गई, यानी कि तीनों बेटी बन गई। और ये तीनों बेटी किसकी है? बी की। और यही आर की भी बेटी है, क्योंकि जे आर की बेटी है, जे आर की बेटी है, तो ये डिसाइड हो गया पति पत्नी। पति पत्नी का रिश्ता ऐसे डिसाइड होता है इस ग्राफ से, एक्स ऐसे डबल लाइन कर दिया तो एक्स वाई डबल लाइन, यानी कि एक्स वाई पति पत्नी है, ठीक है, यानी कि बी और आर पति पत्नी है। अब आर का एच से क्या संबंध है बच्चे? आर का एच से, आर का एच से, बी मां थी तो आर पिता है, बी मां थी तो आर पिता है। C is the right answer. Shivani Gautam बिल्कुल सही है, साई पल्लवी सही है, अमित कुमार सही है, प्रिया भाई अभी यहाँ क्लास कर ले, अच्छा हाँ बिल्कुल यहाँ क्लास कर लो, सही है, ठीक है। क्लास की टाइमिंग डेली शाम को सात बजे होती है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, ठीक है। आपके सब्सक्राइब करने से हमें एक मोटिवेशन मिलेगा, जल्दी से बीस लाख करोगे आप, जल्दी से देखते हैं कितना जल्दी करोगे, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट देखते हैं भाई, नाम वाले समझ में आया, आ जाओ। अब ग्राफ बनने के बाद भी एक गलती होती है, याद रखना। आर एच से किस प्रकार संबंधित है? आर एच से, how R is related to H, R का एच से, how R related to H, R का एच से। अगर आर का पूछा है ना बच्चे, आर एच से, आर का एच से, आर एच से, यानी कि किसका पूछा? आर का, किससे? एच से। तो रिश्ता किसका बताना है? आर का। रिश्ता किसका बताना? आर का, आर का रिश्ता बताना है। क्लियर हुआ? डन। अगला क्वेश्चन करके दिखाओ एक बार, जल्दी से बताओ भाई। एप्लीकेशन पर क्लास है ना, आप देखो एप्लीकेशन पर अपकमिंग सेक्शन में दिखाई देगी, एप्लीकेशन पर क्लास है, है भाई। अभी तो यूट्यूब पे पढ़ा लूं, एप्लीकेशन पर रात को क्लास है, लाइव सेक्शन में जाकर के देखो। करो भाई, क्लास को लाइक करें जिससे गुरुजी का मोटिवेशन मिलेगा। बीजी राइट, वाह, लव you बीजी राइट। चलो।
बढ़िया है, आ जाओ। देखो, Manisha is sister of Sakshi is the wife of Shubham, ठीक है। मनीषा की बहन, मनीषाज सिस्टर साक्षी, मनीषा की बहन शुभम की पत्नी है। अब देखो मनीषा की बहन है, ठीक है, अरे यार मनीषा की बहन है। अब उसने बोला मनीषा की बहन बच्चे, मनीषा की सिस्टर जो है ना, कौन? मनीषा की बहन कौन? मनीषा की बहन साक्षी, मनीषा की बहन साक्षी है ना बच्चे। तो मनीषा की सिस्टर जो है, मनीषा की बहन साक्षी जो है, किसकी बहन है? शुभम की पत्नी है, शुभम की पत्नी है, साक्षी शुभम की पत्नी है, शुभम की। मनीषा की बहन साक्षी, साक्षी ये है, ठीक है, शुभम की पत्नी है, ठीक है, ये मनीषा की बहन थी। अब आगे, आगे शुभम दर्शन का भाई है, शुभम दर्शन का भाई है, शुभम जो है किसका भाई है? दर्शन का, तो दर्शन का भाई बना दो, ठीक है। अब आगे मनीषा के बेटे आकाश की एक बहन रेखा है। क्या बोला? मनीषा के बेटे आकाश, यानी कि मनीषा का बेटा कौन हुआ? आकाश। मनीषा के बेटे आकाश, मनीषा के बेटे आकाश, आकाश इसका बेटा हो गया, आकाश की एक बहन रेखा है, एक बहन रेखा है, इसकी बहन रेखा है भाई। मनीषा का बेटा आकाश हो गया, उस बेटा बोला तो नीचे, बेटा बेटी नीचे आएंगे, की बहन रेखा, बहन बोला साइड में, की बहन रेखा है। उसके बाद जो दर्शन की बेटी है, अब ये किसकी बेटी है? दर्शन की। ये किसकी बेटी है? दर्शन की। अब देखो बच्चे, दर्शन की बेटी बोल रखा है उसने, ठीक है। अब दर्शन की बेटी ये कैसे पॉसिबल है भाई? दर्शन इसका पति है, दर्शन इसका पति है, है ना। अब आप कहोगे गुरुजी दर्शन तो यहां था, हाँ तो क्या हो गया, दर्शन यहां था, यहां से हट करके वहां चला जाएगा, क्योंकि रेखा किसकी बेटी है? दर्शन की। रेखा किसकी बेटी है? दर्शन की। अब रेखा दर्शन की बेटी है, अब एक बात तो समझ में आ गई कि दर्शन मनीषा पति पत्नी है, शुभम साक्षी पति पत्नी है। ये दोनों बहन थी और वो दोनों भाई थे, दो भाइयों ने दोनों बहनों से शादी कर ली, हो नहीं सकती। अरे आप दोनों भाई किसी घर में दोनों बहनों को शादी करके ले आओ, ऐसा होता नहीं है क्या? होता है, ठीक है, बिल्कुल होता है। अब नेक्स्ट, उसके बाद रेखा के पिता दर्शन की मां सलोनी है। रेखा के पिता, रेखा का पिता, ठीक है, रेखा का पिता तो दर्शन है, ठीक है, रेखा के पिता दर्शन की मां सलोनी है। सलोनी का साक्षी से क्या संबंध है? दर्शन की मां सलोनी है, इसकी मां कौन थी? सलोनी, ये साक्षी थी, ठीक है। अब देखो उसने क्या बोला, उसने बोला सलोनी का साक्षी से क्या संबंध है, सलोनी का साक्षी से इसका संबंध बताना है, इससे, सलोनी का साक्षी से। अब ये दोनों आपस में पहले भी भाई थे, तो सलोनी इसकी मां है तो सलोनी इसकी भी मां है, सलोनी इसकी मां है दर्शन की तो सलोनी शुभम की भी मां है, क्योंकि शुभम और दर्शन भाई थे। सलोनी शुभम की भी मां है तो सलोनी साक्षी से किस प्रकार संबंध है? बेटे की पत्नी, बेटे की पत्नी मतलब daughter in law, daughter in law मतलब पुत्र वधु, बेटे की पत्नी मतलब पुत्र वधु, बेटे की पत्नी मतलब पुत्र वधु। A is the right answer. Saloni का साक्षी से, सॉरी सलोनी का साक्षी से पूछा है, यानी कि मदर इन लॉ सास। मैंने उल्टा बता दिया, मैंने आपको कहा था ये गलती होती है ग्राफ बनने के बाद भी। खैर मैंने तो क्वेश्चन ढंग से पढ़ा नहीं था कि सलोनी का पूछा या साक्षी का, बट आप एग्जाम में गलती मत करना। सलोनी का बताना है साक्षी से, अगर साक्षी का पूछा होता तो साक्षी पुत्र वधु होती, सलोनी का पूछा है तो सलोनी सास है, सलोनी सास है तो Saloni is mother in law, यानी कि मदर इन लॉ यानी कि सास is the right answer. Clear है भाई? डन, ठीक है। सलोनी का पूछा है, ठीक, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, बिल्कुल आराम से पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, एक एक चीज बड़े आराम से, मैं और भी स्लो हो जाऊंगा, बट आप सीखने का वादा करो, आप सीखने का वादा करो, आप लास्ट तक सीखोगे ये वादा करो, प्रॉमिस करो, आप लास्ट तक समझोगे। अगर आपको रीजनिंग आती है तब भी समझोगे। अरे यार छोटी छोटी गलतियों की वजह से अगर आप, मैं आपके पांच क्वेश्चन ठीक करा पाया ना तो भी बहुत बढ़िया बात है। जिनको आती है उनको बोल रहा हूं, और जिनको नहीं आती उनको तो मैं सिखा ही दूंगा, जिनको नहीं आती उनको तो मैं पक्का सिखा दूंगा, जिनको आती है उनको बोल रहा हूं मैं, है भाई। <coughs> ठीक है, चलो नेक्स्ट करो। हो गया, चलो यहां देखो, Bhanu is the sister of Chirag. Bhanu Chirag का बहन की बहन है, भानु चिराग की बहन है। अब देखो बच्चे, भानु जो है ना, बहन है चिराग की, भानु चिराग की बहन है, ठीक है। Bhanu is sister of Chirag, Bhanu Chirag की बहन है। उसके बाद Aryan is the father of Bhanu, Aryan Bhanu का पिता है। अब देखो आर्यन पिता है भानु का, अब आर्यन पिता है भानु का, और याद रखना आर्यन चिराग का भी पिता है, क्योंकि आर्यन भानु का पिता और ये आपस में भाई बहन थे या बहन बहन थी। अभी चिराग का मेल फीमेल नहीं डिसाइड किया, या तो दोनों ये बहन बहन थी या दोनों भाई बहन थे। अब आप कहोगे चिराग नाम रखा तो भाई ही होगा ना, हाँ होगा, 99% केसेस में होगा, लेकिन हम फिर भी 100% ये बात श्योरिटी के साथ नहीं मानना है, क्योंकि कई नाम ऐसे होते हैं जो लड़के के भी होते हैं लड़की के भी होते हैं, है ना, ठीक है। तो नेक्स्ट, उसके बाद चिराग दीवान का भाई है। चिराग किसका भाई है? दीवान का। चिराग भाई है दीवान का, चिराग भाई है दीवान का। दीवान ईसा का के पति हैं। दीवान किसके पति हैं? ईसा के। ये पति हैं किसके? ईसा के। दीवान ईसा के पति हैं।
ठीक है, दीवान पति हैं ईसा के। उसके बाद ईसा आर्यन से किस प्रकार संबंधित है? ईसा किससे? आर्यन से। ईसा किस प्रकार संबंधित है? आर्यन से। देखो आर्यन का बेटा दीवान था और दीवान की पत्नी ईसा थी, तो ईसा आर्यन से, कौन? ईसा किससे? आर्यन से। तो भाई आर्यन के बेटे की पत्नी, आर्यन के बेटे की पत्नी यानी कि डॉटर इन लॉ, पुत्र वधु। ईसा जो है पुत्र वधु कहलाएगी, daughter in law. D is the right answer. Clear है? यूट्यूब घूम घूम कर रीजनिंग गुरु मिला है, कोई नहीं है सर टक्कर में। थैंक यू भाई, थैंक यू सर। से रीजनिंग पढ़ना जो एक बार इनसे मिलाना कोई। Thank you Guru ji, thank you आपको भी थैंक यू। बस आपका इतना प्यार, इतना सपोर्ट बहुत अच्छा लगता है जब आपके प्यारे प्यारे अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं। ठीक है, चलो यहाँ देखो, चलो आगे अगला क्वेश्चन जल्दी करो। सर मैं आपका बुक ले लिया हूँ भाई, बहुत बेहतरीन बुक है। देखो दिल लगा करके जी जान लगाई है मैंने उस बुक में। ठीक है, आ जाओ। क्या बोला उसने? उसने बोला Kapil is nephew of Rajat. Kapil Rajat का भतीजा है, कपिल रजत का भतीजा है। अब देखो इंग्लिश में भांजा भी नेफ्यू ही होता है, भतीजा भी नेफ्यू ही होता है। ठीक है, तो यहां हिंदी में पढ़ लेंगे, कपिल रजत का भतीजा है, कपिल रजत का भतीजा। अब कपिल जो है रजत का भतीजा कैसे पॉसिबल है? कपिल के पिता होंगे कोई, कोई तो होंगे, उसी का भाई होगा रजत, तभी तो कपिल कजन बनेगा, नहीं सॉरी कजन कह रहा हूं, नेफ्यू बनेगा, भतीजा बनेगा। भाई रजत के भाई का बेटा कपिल होगा, या हो सकता है बहन भी हो, रजत की बहन का बेटा, रजत की बहन का बेटा तो भाई भांजा कहलाता, फिर भतीजा नहीं कहलाता, क्योंकि रजत मामा बन जाता। इसलिए कपिल के पिता होंगे और उसका भाई होगा।
या बुआ भी होगी रजत, रजत की जगह रजती होता तो भी कपिल भतीजा ही कहलाता, ठीक है। तो कपिल के पिता का भाई होगा रजत, ठीक है, कपिल के पिता का भाई होगा रजत, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगली लाइन, निशा रजत की माँ है, रजत की माँ है निशा, तो ये रजत है, इससे ऊपर बना दो निशा, क्योंकि माँ है, माँ का ग्राफ ऊपर बनेगा। निशा जो है ना बच्चे, माँ है रजत की, तो निशा रजत की माँ है, ठीक है। उसके बाद रमेश के केवल दो बच्चे हैं, रजत और नीलेश। रमेश के केवल दो बच्चे हैं, रजत और नीलेश। देखो रमेश के बच्चे हैं रजत और नीलेश। अब रजत और नीलेश रमेश के बच्चे हैं, यानी कि रजत और नीलेश दोनों भाई हैं, भाई हैं या बहन है, रजत और नीलेश। अब केवल दो बच्चे हैं, यहां ध्यान दो, रमेश के केवल दो बच्चे हैं। उसने क्या बोला, रमेश के केवल दो बच्चे हैं, रजत और नीलेश। अब ये रमेश के बच्चे हैं, ये जो है ना बच्चे, ये रमेश के बच्चे हैं, रमेश के बच्चे हैं तो रमेश हंड्रेड परसेंट निशा का पति होगा, क्योंकि यही बच्चे निशा के भी हैं, क्योंकि निशा का बच्चा रजत था और रजत और नीलेश दो बच्चे हैं, दो बच्चे हैं तो ये निशा के भी हैं, रमेश के भी हैं, पति पत्नी हो गए। अब दो हैं तो ये तीन कैसे बन गया भाई? तीन नहीं बन सकता, केवल वर्ड यूज किया है, ओनली वर्ड यूज किया है। अब तीन नहीं बन सकता तो नीलेश यहां नहीं है, इसका मतलब नीलेश यही है भाई। ये स्टार तो खाली जगह थी ना, खाली जगह, इसका मतलब कोई और आ सकता है, नीलेश यही है, ठीक है। अब देखो नीलेश का कपिल से क्या संबंध है, किसका? नीलेश का, किससे? कपिल से। नीलेश का कपिल से। कई बच्चे बोल रहे थे भतीजा, कौन बच्चों ने नीलेश यहां मान लिया होगा, अरे भाई केवल दो बच्चे दे रखा है तो तीन बच्चे कैसे मान सकते हैं? तो इसका मतलब नीलेश यहां नहीं मान सकते, नीलेश यही मानना पड़ेगा क्योंकि दो ही बच्चे बोला है, दो ही बच्चे बोला है तो नीलेश कपिल का पिता हुआ, फादर हुआ, ठीक है, ध्यान रखो भाई, ठीक है। मनीरंजन न्यू एडिशन में सारे, एक तो मैंने मेरे कंसेप्ट डाले हैं, एरर फ्री है, और न्यू एडिशन 2023 तक के क्वेश्चन डाले हैं। आज ऑफलाइन में मुखर्जी नगर में मेरे पास एक बच्चा आया, बोला सर मुझे आपकी बुक लेनी है, तो क्या उसमें मेंस के क्वेश्चन भी हैं, क्योंकि मेरी रीजनिंग तो बहुत अच्छी है और टॉपर्स भी आपकी बुक को बहुत रिकमेंड करते हैं, तो मेंस के भी क्वेश्चन। मैंने कहा हाँ बच्चे हैं। बोला सर मैंने ना देखे नहीं उसमें, तो मेंस के कहीं ऐसा तो नहीं है ना? नहीं है। मैं कहा बच्चे पूरी बुक मैंने खुद बनाई है खुद लिखी है, खुद सोल्व की है। देखो क्वेश्चन तो प्रीवियस ईयर है लेकिन सॉल्यूशन मेरा है। जब आप पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि मेरा टेस्ट आ रहा है, यानी कि मैं खुद इस तरीके से राइटर के तरीके से इस बुक को लिखा है। तो मैंने खुद सारे क्वेश्चन सोल्व किए हैं, तो मुझे पता है कौन से कौन सा कंटेंट है कौन सा नहीं है। मैंने ही तो बोला ये ये कंटेंट डालना है भाई, टाइपिस्ट को मैं ही तो बताऊंगा कि ये टाइप कर, ये टाइप कर मेंस के। मैं उसको बुक स्टोर पे लेके गया, बुक स्टोर पे ले जा करके मैंने बोला रीजनिंग गुरु देना, रीजनिंग गुरु ली, मैंने उसको प्रॉपरली दिखाया। बोला सर कोडिंग डिकोडिंग, मैंने कोडिंग डिकोडिंग उठाया तो कोडिंग डिकोडिंग में मेंस के क्वेश्चन दिखाए, सारे क्वेश्चन दिखाए और मेंस के हर शिफ्ट के। एक्चुअल में क्या किया मैंने, कोडिंग डिकोडिंग मैंने टाइप वाइज कर रखा है। अब टाइप वाइज जैसे मॉर्निंग शिफ्ट में मान लो लेटर नंबर कोडिंग से आ रखा है, इवनिंग शिफ्ट में लेटर टू लेटर कोडिंग से आ गया। अब मैंने बुक बनानी है तो टाइप वाइज डालूंगा मैं, पेपर तो आपका ले नहीं रहा, टाइप वाइज डाली है ताकि आपको तरीके से चीजें समझ में आए। अब टाइप वाइज बुक बनाई, लेवल वाइज बुक बनाई, तो भाई हल्का लेवल पहले आएगा ना, वो चाहे प्री में आयो चाहे मेंस में आयो, और हाई लेवल बाद में आएगा, वो चाहे प्री में आयो चाहे मेंस में आयो। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस जो है लेवल वाइज और टाइप वाइज मिलेंगे। शुरू में मेंस दिखेगा, फिर हो सकता है प्री दिख जाए, फिर हो सकता है एक एमटीएस का क्वेश्चन दिख जाए, फिर हो सकता है एक एनटीपीसी का क्वेश्चन दिख जाए, क्योंकि भाई धीरे धीरे लेवल बढ़ाना है। लास्ट के क्वेश्चन बड़े अच्छे मिलेंगे। और टाइप वाइज यानी कि बहुत तरीके से इस बुक को बनाया गया है। ऐसा नहीं कि प्रीवियस ईयर उठाए, पीडीएफ टाइपिस्ट को दी, पीडीएफ टाइपिस्ट को दी, टाइपिस्ट ने टाइप कर दी, टाइप करके मैंने सॉल्यूशन किसी और से बनवा दिए, बनवा करके टाइप कर दी और बुक लॉन्च कर दी। रीजनिंग गुरु टाइटल है, मेरा नाम कैसे खराब कर सकता हूं मैं। रीजनिंग गुरु बुक आप फ्लिपकार्ट और अमेजन से मंगा सकते हो या फिर ऑल ओवर इंडिया के किसी भी बुक स्टोर से मंगा सकते हो। बस एक काम आपको करना होगा, इस क्लास खत्म होने के बाद जहां से आप बिलोंग करते हो वहां पर अगर बुक स्टोर पे बुक अवेलेबल नहीं है तो अपना सिटी का नाम, अपना स्टेट का नाम, अपने बुक स्टोर का नाम वो जरूर कमेंट करें ताकि मैं वहां अवेलेबल करवाऊं। हर इंडिया के हर बुक स्टोर पे मिलेगा ये आपको, या फ्लिपकार्ट और अमेजन से भी मंगा सकते हो घर बैठे। चलो नेक्स्ट देखो भाई, देखो जल्दी से। चलो जल्दी से आ जाओ भाई।
हो गया भाई, आ जाओ भाई, यहां देखो उसने क्या बोला, Vinita and Amita are sister of Gaurav. Vinita and Amita are sister of Gaurav. Vinita और अमिता सिस्टर बहन है गौरव की। विनीता और अमिता बहन है किसकी, गौरव की। ठीक है भाई, विनीता और अमिता गौरव की बहन है। ठीक है, उसके बाद गौरव की बहन है। Ashish is father of Vinita. Ashish पिता है विनीता का, आशीष पिता है विनीता का। Ansh is son of Amita. Amita ये आशीष है भाई, ध्यान रखना, अमिता यहां थी, ये आशीष है, ये ए एस लिख देता हूं, ये अमिता है, ये ए एम लिख देता हूं, जानबूझ के ऐसे नाम रखता हूं ताकि आप भी ए ए ना लिख पाओ। ठीक है, उसके बाद उसने क्या बोला, Ansh is son of Amita. Amita का बेटा है, ठीक है, अमिता का बेटा है अंश, अंश को ए एन लिख देता हूं, अंश अमिता का बेटा है। How is Ashish related to Ansh? How is Ashish related to Ansh? Ashish का अंश से किस प्रकार संबंध है? किसका? आशीष का। किससे? अंश से। अंश की मां के पिता, अंश की मां, अंश की मां अमिता के पिता आशीष, अंश की मां अमिता के पिता आशीष, यानी कि नाना, मैटरनल ग्रैंडफादर, नाना मैटरनल ग्रैंडफादर, नाना सही उत्तर। B B Rahul Shiv Dheeraj W B right Rohan, बहुत बढ़िया भाई। आपके इस बैच में मैं जो mission 2024 है, आपको मैं टाइप वाइज कराऊं या मिक्स कराऊं किसी भी टॉपिक में, एक बार कमेंट करके बताना जल्दी से। चलो अगला, थोड़ी जनता की भी सुन लेनी चाहिए, बच्चे क्या चाह रहे हैं। करो करो भाई क्लास। देखो type wise type wise type wise, देखो वैसे मैं कराता तो वैसे ही जैसे मैं कराने वाला था, लेकिन आपसे राय इसलिए मांग रहा था ताकि आपकी सोच बदले। देखो बच्चे, टाइप वाइज करना इसलिए जरूरी है, जैसे आज की क्लास में इस टाइप के सारे कर लेंगे, आप इस टाइप में एटलीस्ट स्ट्रोंग हो गए, मिक्स में स्ट्रोंग नहीं हो गए, सीख नहीं पाओगे मिक्स में। मैं एक क्वेश्चन ये करा रहा हूं, फिर एक क्वेश्चन ऐसा करा रहा हूं, ये अभी इस टाइप के स्ट्रोंग हुए नहीं थे, इतनी देर में ये क्वेश्चन आ गया, ये स्ट्रोंग हुए नहीं थे, इतनी देर में ये पॉइंटिंग वाला क्वेश्चन आ गया, ये क्वेश्चन आ गया, है ना। ये क्वेश्चन हुआ, स्ट्रोंग होने ही वाला था, इतनी देर में कोई पॉइंटिंग वाला क्वेश्चन ले आए, है ना। तो ऐसे स्ट्रोंग नहीं बन पाओगे। हम क्या करेंगे, हम करेंगे टाइप वाइज, ठीक है। बट उसके लिए आप लोगों को कुछ सजेशंस मैं आपको बताऊंगा। Aman is brother of Baman and Chaman. Aman Baban और चमन का भाई है। क्या नाम है? अमन बबन और चमन का भाई है। अमन किसका भाई है? अमन भाई है किसका? बबन और चमन का भाई है। अमन भाई है बबन और चमन का, ठीक है। बबन एमिली की माँ है। अब देखो बमन, पहले बमन क्या लग रहा था, लड़का लग रहा था ना, लेकिन माँ निकली ना, तो इसलिए नाम से पहले डिसाइड मत करो कि कौन लड़का और कौन लड़की है। अमन बमन और चमन का भाई है, तो अमन भाई है, तो सिर्फ मेल जेंडर डिसाइड हुआ अमन पे, बी और सी पे अभी जेंडर डिसाइड नहीं हुआ, ठीक है। उसने बोला बमन इमली का, का माँ है, का नहीं की आएगा, बमन इमली की माँ है, ठीक है, इमली की माँ है, इमली की माँ है भाई बमन, बमन माँ है किसकी? इमली की। चलो भाई, उसके बाद Farhan is Aman's father. Farhan Aman का पिता है, फरहान पिता है भाई अमन का, ठीक है। चलो भाई, उसके बाद which the following is definitely true. Definitely मतलब चांस ही नहीं है गलत होने के, ठीक है, चांस ही नहीं है। अब देखो उसने कहा Baman is sister of Chaman, Baman Chaman की बहन है, बमन जो है ना बहन है चमन की, हंड्रेड परसेंट सत्य है, बमन बहन है क्योंकि माँ बोला था फीमेल है। अगर ये बोलता चमन बहन है बमन की, भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकता है। बमन चमन की बहन है, कंफर्म है, बमन चमन की बहन है, पहला सही है, तो पहला सही। अमन इमली आर सिबलिंग, अमन और इमली भाई बहन है, बिल्कुल नहीं है भाई, बिल्कुल नहीं है, अमन तो मामा है, ठीक है। तीसरा हालांकि आंसर आ चुका लेकिन पूरा बता देता हूं। चमन अमन का भाई है, चमन अमन का भाई है, चमन भाई है अमन का, भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकती है, भाई भी हो सकता है बहन भी हो सकती है, डेफिनेटली सत्य नहीं बोल सकते। Chaman is a male, Chaman male है, जरूरी नहीं चमन फीमेल भी हो सकता है। अब आप कहोगे मैंने जिंदगी में ऐसा नाम नहीं देखा जिसमें चमन फीमेल है, आज देख लो, आज दिखा दिया ना, चमन फीमेल है, ठीक है। चलो भाई बहुत बढ़िया, ठीक। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जल्दी से। नेक्स्ट छोटा सा क्वेश्चन है, बस पूछा हुआ है, पूछ लेता हूं। सर रीजनिंग गुरु या सीजीएल वॉरियर लो, बिगनर हूं। बिगनर हो तो भाई रीजनिंग गुरु रो, सीजीएल वॉरियर उस बच्चे को मंगानी है जिस बच्चे को मात्र एक महीने में बड़ा फास्ट रिवीजन करना है। सीजीएल वॉरियर जो मेरी बुक है उसको वो मंगानी है जिसको एक महीने में, क्योंकि वो पतली बुक है, उसमें प्रीवियस ईयर है सीजीएल के, पतली बुक है मतलब एक महीने में जल्दी से निपट जाएगी वो, सिर्फ सीजीएल के क्वेश्चन है। लेकिन रीजनिंग गुरु में CGL, MTS, CHSL, NTPC, UPSI हर एग्जाम को कवर किया गया है, यूपी कांस्टेबल हर एग्जाम को कवर किया है। रीजनिंग गुरु में हर टॉपिक प्री मेंस हर टॉपिक को कवर किया गया है। रीजनिंग गुरु में कंसेप्ट डाले गए हैं, इसीलिए तो साढ़े सात सौ पेजेस की बुक है, ठीक है। चलो, और reasoning Guru life time title है, रीजनिंग गुरु हमेशा बना रहेगा, मैं गारंटी कह रहा हूं। रीजनिंग गुरु को मैं हमेशा इतना बेहतरीन अपडेट करता रहूंगा कि आपके बच्चे भी रीजनिंग गुरु से पढ़ेंगे, मैं गारंटी कह रहा हूं, दावा और वादे के साथ। मैं इस दुनिया में रहूं ना रहूं लेकिन रीजनिंग गुरु जरूर रहेगा। आ जाओ। If Suman is the wife of son of Rajesh wife, Suman Rajesh की पत्नी के पुत्र की पत्नी, सुमन कौन है? राजेश की पत्नी भाई, राजेश की पत्नी, के पुत्र, के पुत्र की पत्नी, की पत्नी है कौन? सुमन। दोबारा सुनो, Suman is wife of, Suman is wife of, wife of किसकी? सन ऑफ, सन ऑफ किसका? इसका, राजेश वाइफ, ये राजेश की पत्नी। सुमन राजेश की पत्नी ये, के पुत्र ये, की पत्नी ये है। ठीक है, तो सुमन का राजेश से क्या संबंध है? किसका? सुमन का। अरे भाई राजेश का बेटा है ये, तो पति पत्नी थे ही, राजेश का बेटा है ये, और राजेश का बेटा ये है तो बेटे की पत्नी है, पुत्र वधु, daughter in law. D is the right answer. K R V top, Roli, Shiv, Nitish, Prashant Kumar, बहुत बढ़िया, हर बच्चा सही जवाब दे रहा है, बहुत बढ़िया भाई, है ना। शिवलाल, शिव शर्मा, ठीक है, डन। चलो नेक्स्ट, क्या आपने फाउंडेशन बैच की बाकी वीडियोस देखी? नहीं देखी तो देखो यूट्यूब पे जब आप जाओगे, तो जब आप यूट्यूब पे जाओगे तो प्लेलिस्ट में आप जाना, प्लेलिस्ट में, प्लेलिस्ट में जाकर के आपको फाउंडेशन बैच की प्लेलिस्ट मिलेंगी, है ना, फाउंडेशन बैच की प्लेलिस्ट मिलेंगी। उन, उस प्लेलिस्ट को देखना बच्चे, जैसे रीजनिंग की प्लेलिस्ट है, व्यू फुल प्लेलिस्ट। अब देखो अल्फाबेट टेस्ट, अल्फाबेट टेस्ट, उसके बाद calendar, calendar कितना तरीके से समझा रखा है, counting figure, counting figure, dice, dice, ranking, ranking, direction, direction, sitting, sitting, coding, coding, फिर टॉप सीपीओ के सवाल। ये सारी वीडियोस देखनी है आपको तरीके से। अगर आपने नहीं देखी तो आप बहुत कुछ मिस कर दोगे। इन वीडियोस में मैंने बहुत कुछ सजेस्ट कर रखा है साथ के साथ, ठीक है। चलो क्लास के बाद कभी भी टाइम मिले तब देख लेना। नेक्स्ट, नेक्स्ट करो भाई। नहीं, पॉइंटिंग वाले बाद में करेंगे, हम इस टाइप का करेंगे, नाम वाले करेंगे आज। करो। आईबीपीएस एफओ प्री के लिए चैनल सही है ना? बिल्कुल भाई बिल्कुल। rankers gurukul में हम सब्जेक्ट पे फोकस करते हैं ताकि हर एग्जाम क्लियर हो सके, ठीक है। चलो करो।
लाजवाब प्लेलिस्ट है आपकी। चलो जितेश कुमार थैंक यू भाई, आ जाओ। Mukesh sister is the wife of Ramesh. Mukesh की बहन रमेश की पत्नी है। अब देखो मुकेश की बहन जो है ना रमेश की पत्नी है। ये मुकेश है, इसकी बहन है, कोई भी आ सकता है, यहां स्टार लिख दिया है। किसकी पत्नी है? रमेश की बहन पत्नी है, सॉरी मुकेश की तो बहन थी और रमेश की पत्नी है, ठीक है। अब ये पत्नी है, मुकेश की बहन है फीमेल, ये पति है मेल। मुकेश भाई भी हो सकता है, बहन भी हो सकती है, अभी नहीं सोचेंगे। नेक्स्ट, ठीक है। रमेश रानी का इकलौता भाई है। Ramesh is Rani's only, only word पे बड़ा फोकस करना बच्चे, इकलौता, अकेला, इकलौता वर्ड पे बड़ा फोकस करना। रमेश रानी का इकलौता भाई है। रमेश भाई है किसका? रानी का, इकलौता। रमेश इकलौता है, रानी इकलौती नहीं है। हो सकता है रानी एक और हो, ये माइंड में रखना। यही गलती करते हैं बच्चे, ये सोच लेते हैं रमेश रानी का इकलौता भाई है तो रानी यहीं आएगी। आ भी सकती है, मैं मना नहीं कर रहा, बट रमेश इकलौता भाई है, अकेला, बहन तो और भी हो सकती है ना। रमेश रानी का इकलौता भाई है। ओ sorry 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 sorry, मैं गलत बोल गया, सॉरी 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 सॉरी। यहां पत्नी थी, यहां पत्नी थी, यहां नहीं लिखना था मेरे को रानी, यहां तो पत्नी थी ना, और भी बहन हो सकती है, यहां डिफाइन कर रहा था, समझा बिल्कुल सही रहा था कि रमेश इकलौता भाई है भाई, रमेश ओनली है, रानी ओनली नहीं है। ये गलती करते हैं बच्चे, एक के ऊपर इकलौता वर्ड पढ़ते ही सोचते ही अकेले हैं, दोनों अकेले हैं बस। भाई रमेश इकलौता भाई है, रमेश की और भी बहन हो सकती है, मतलब रानी की और भी बहन हो सकती है, यहां नहीं लिखना था मेरे को, रानी की और भी बहन हो सकती है, माइंड में रखना इन चीजों का ध्यान रखना, ठीक है। तो रमेश इकलौता भाई है रानी का। <coughs> उसके बाद Ramesh father is Madhur, Ramesh के पिता मधुर हैं, रमेश के पिता हैं कौन? मधुर। ये रमेश के पिता हो गए मधुर, ये रमेश के पिता हो गए मधुर, ठीक है। चलो ठीक है। उसके बाद शीतल पैटर्नल ग्रैंड मदर है रमेश की, शीतल रमेश की दादी है, शीतल दादी है रमेश की, यानी कि मधुर की माँ है। रमेश के पिता मधुर की माँ शीतल होगी तभी तो दादी कहलाएगी, तभी तो दादी कहलाएगी, है भाई, तभी दादी कहलाएगी, ठीक है। उसके बाद शीतल दादी है रमेश की। उसके बाद Rema is Sheetal's daughter in law. Rema is Sheetal's daughter in law. Rema जो है ना शीतल की पुत्र वधु है। अब शीतल की पुत्र वधु है तो रेमा जो है ना मधुर की भी पत्नी हो सकती है, हो सकता है शीतल का एक और बेटा और उसकी पत्नी हो। भाई रेमा पुत्र वधु है, ये तो नहीं बोला ना मधुर की पत्नी है। ठीक है मधुर शीतल के बेटा था, मधुर शीतल का बेटा था, लेकिन रेमा पुत्र वधु है, शीतल का एक और बेटा हो सकता था और उसकी पत्नी रेमा हो सकती थी। यानी कि माइंड में रखना जो नहीं रखते हैं बच्चे, इसी की पत्नी बना देते हैं। एक और बेटा हो सकता था, चांसेस हैं, और उसकी पत्नी रेमा हो सकती है। तो यानी कि माइंड में रखेंगे मधुर की पत्नी रेमा है, भाभी भी हो सकती है, मधुर का कोई भाई हो और उसकी पत्नी रेमा हो तब भी तो पुत्र वधु कहलाएगी, ध्यान रखना, ठीक है। Ronit is, Ronit is Rani's brother's son. Ronit is Rani's brother's son. Ronit Rani के भाई का बेटा है। रोनित रानी के भाई का बेटा है। रानी का भाई इकलौता था रमेश। अब इकलौता वर्ड याद आ गया ना, उसका बेटा है रोनित, उसका बेटा है रोनित, ठीक है। उसके बाद how is Ronit related to Mukesh? How is Ronit related to Mukesh? किससे? मुकेश से। भाई मुकेश जो है ना रोनित की मां का भाई हुआ। मुकेश रोनित की मां का भाई हुआ, यानी कि मुकेश मामा हुआ, रोनित भांजा हुआ। मुकेश मामा, रोनित भांजा। भाई मुकेश मामा, रोनित भांजा, पूछा किसका है? रोनित का मुकेश से क्या संबंध है? किसका? रोनित का। रोनित का मतलब नेफ्यू, यहाँ भतीजा दे रखा, हालांकि भांजा आएगा। क्लियर है भाई? डन भाई, ठीक है। चलो नेक्स्ट, बेसिक से एडवांस लेवल तक बहुत ही तरीके से, जहाँ रैंकिंग के चार चार पाँच पाँच क्लास लेता हूँ, डाइस के छः छः क्लास लेता हूँ, जहाँ पर काउंटिंग फिगर के पाँच पाँच क्लास लेता हूँ, बहुत ही तरीके से मैं आपको आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पर मिलूंगा। अब आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पर आपको मात्र ट्रिपल नाइन में पढ़ा रहा हूँ, मात्र ट्रिपल नाइन में। अब पढ़ा तो यहाँ भी फ्री में रहा हूँ, पढ़ा वहाँ भी फ्री में रहा हूँ, बस ये है कि वहां पर आपको लाइव क्लास के साथ साथ मॉक टेस्ट मिलेंगे चैप्टर वाइज, और मॉक टेस्ट मिलेंगे इकट्ठे भी, प्री के भी मेंस के भी।
वो भी साथ में ही, उसकी अलग से कॉस्ट नहीं है। रेगुलर लाइव मॉक टेस्ट मिलेंगे, क्लासरूम सीट मिलेगी, प्रैक्टिस सीट मिलेंगे, क्लास नोट्स मिलेंगे, डाउट सेशन मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको आरजी विक्रमित एप्लीकेशन पर मिलेगी। ठीक है, तो मेरा लाइव बैच 28 अगस्त को स्टार्ट हुआ है, वो आप ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन मैं आपको मना करूंगा, लाइव बैच हम में से किसी का मत ज्वाइन करना, ना आदित्य रंजन सर का, ना प्रशांत सर का, ना जी स्पेशल। क्यों? कारण है भाई, आप एक हज़ार रुपये में परचेज करोगे, आपको मात्र सत्ताईस सौ रुपये में सारे स्पेशल बैच एक साथ मिल जाएंगे, सारे स्पेशल बैच एक साथ अनलॉक हो जाएंगे, जिसमें रीजनिंग स्पेशल आपको मिलेगा, मैथ्स स्पेशल आपको आदित्य रंजन सर का मिलेगा, मैं इंग्लिश स्पेशल आपको प्रशांत सर का मिलेगा, जीएस स्पेशल आपको शिवान सर और टीम का मिलेगा, कंप्यूटर स्पेशल भी मिलेगा, यानी कि प्री और मेंस की तैयारी मिलेगी। इसके लिए आपको आरजी विक्रमित एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, इसलिए आप कॉम्बो ही ज्वाइन करें, कॉम्बो बैच ही परचेज करें, ताकि आपको कम फीस में सारी चीज़ें अवेलेबल हो सके। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन देखो जल्दी से, जल्दी बताओ, यूपीएसआई में आया है, जल्दी बताओ, आ जाओ। देखो यहां देखो, सिंपल सा फंडा है। Mother of Manisha's sister Vishnu is Rashti. क्या बोल रहा है? मनीषा की बहन वैसु, वैसु की मां राठी की बहन प्रेमा की मां वल्ली है। कितनी टिपिकल लैंग्वेज यूज कर दी ना। क्या बोला उसने? मनीषा की बहन, मनीषा की बहन वैसु की मां राठी। देखो दोबारा सुनो, मनीषा की बहन वैसु, वैसु बना दिया, की मां राठी, राठी बना दिया, की बहन प्रेमा, प्रेमा बना दिया, की मां वैली है, वैली है तो वैली बना दिया। इंग्लिश में the mother of Manisha's sister, mother of Manisha's sister Vaishu is Rathi. Vaishu की बहन, मनीषा की बहन वैसु की मां राठी है। The mother of Rathi's sister Prema is Valli. Rathi की बहन प्रेमा की मां वैली है। ठीक है, how is Prema related to Vaishu? Prema किससे? वैसु से। अब प्रेमा वैसु से, अब वैसु के पिता राठी की बहन प्रेमा है, या वैसु की मां राठी वैशु की माँ है या पिता है, यहाँ मेल फीमेल काम आएगा। उसने बोला था मनीषा की बहन वैशु मतलब फीमेल, की माँ राठी मतलब फीमेल, की बहन प्रेमा मतलब फीमेल, यानी कि ये सब फीमेल है। अब उसने पूछा प्रेमा वैशु के साथ क्या संबंध है प्रेमा का, भाई इसकी माँ की बहन, माँ की बहन तो मैटरनल आंट हुआ, मैटरनल आंट हुआ। D is the right answer. मौसी आएगा, शाइनिंग स्टार बिल्कुल सही, डब्ल्यू बी राइडर बिल्कुल सही, कुमार चंदा मौसी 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 नहीं दे रखा, पैटर्नल मैटरनल आंट दे रखा है। पैटर्नल वर्ड यूज होता है पिता के रिश्ते में और मैटरनल वर्ड यूज होता है माँ के रिश्ते में। और यूपीएसआई में ऐसा का ऐसा ही आया था, ऐसा नहीं कि इसकी हिंदी मौसी बना करके दिया हो, ठीक है। तो पैटर्नल का वर्ड यूज होता है पिता के रिश्ते में, मैटरनल का वर्ड यूज होता है माँ के रिश्ते में, ठीक है। डन हो गया भाई। ए भाई नेक्स्ट देखो, इस टाइप के आज सारे खत्म कर देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ पॉइंटिंग वाले क्वेश्चन करेंगे। करो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, करो भाई करो।
देखो मसाद इस्लाम कह रहे हैं शॉर्ट ट्रिक नहीं है क्या? अगर इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक करवा रहा है तो बेवकूफ बना रहा है, नंबर एक। क्योंकि आजकल यूट्यूब का खेल है ना, कुछ भी कभी भी कुछ भी बोल दिया जाता है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कुछ ही क्वेश्चन पे लगती हैं, वो ट्रिक नहीं होती। इसलिए कभी भी sitting arrangement, puzzle, blood relation, कुछ टॉपिक ऐसे हैं भाई, उन हर जगह ट्रिक काम नहीं आती। हर जगह ट्रिक काम आती तो मात्र तीन चार मिनट में, तीन मिनट में रीजनिंग खत्म। मैथ्स की हर जगह ट्रिक काम आती तो आठ नौ मिनट में मैथ्स खत्म, है ना, और आठ चार बारह, और फिर तो जीएस और इंग्लिश तो दो दो मिनट में खत्म, बारह और दो चौदह और दो सोलह, सोलह मिनट ज्यादा से ज्यादा अंगड़ाई लेने के दो तीन मिनट इधर उधर देखने के लगा लो, हैं, बीस मिनट में पेपर खत्म कर गए, हम्म, फिर टोटल नंबर भी बीस ही आएंगे। तो हर चीज की ट्रिक नहीं बनती, ट्रिक से ज्यादा कंसेप्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। चलो जल्दी से करो, आ जाओ। देखो भाई, उसने बोला there are six children playing ludo, namely एक दो तीन चार पांच छह, one and five are brothers, एक और पांच भाई हैं भाई, एक और पांच दोनों भाई हैं, एक भाई है पांच भी भाई हैं, ठीक है। Six is the sister of five, six छह पांच की बहन है, अब छह इन दोनों की बहन होगी, एक और पांच तो भाई थे ही, छह पांच की बहन है, है भाई। हम्म, उसके बाद तीन एक के पिता के भाई का इकलौता पुत्र है, बड़ी अच्छी लाइन है। तीन एक के पिता के भाई, तीन एक के पिता जो भी है उसका भाई जो भी है उसका इकलौता पुत्र है। तो एक के पिता सोचेंगे पहले, एक के पिता जो भी है पता नहीं कौन है पर जो भी है, उसका भाई जो भी है पता नहीं कौन है पर जो भी है, उसने क्या बोला, तीन एक के पिता का भाई, एक के पिता का भाई का इकलौता पुत्र है तीन। एक के पिता जो है ना उसका जो भाई है उसका इकलौता पुत्र है तीन, मतलब तीन इनका कजन हो गया, कजन हो गया, सगा भाई नहीं कजन हो गया, ठीक है। उसके बाद दो और चार तीन के पिता के इकलौते भाई की बेटियां हैं, क्या बात है। दो और चार तीन के पिता के इकलौते भाई, दो और चार तीन के पिता, तीन के पिता ये के इकलौते भाई ये, तीन के पिता ये के इकलौते भाई ये की बेटियां, की बेटियां हैं कौन, दो और चार। देखो तीन के पिता ये कि इकलौता भाई, अकेला भाई ये, कोई और भाई तो सोच नहीं सकते, ठीक है, कि बेटियां हैं दो और चार, मतलब दो और चार इनकी बहन होगी, दो और चार इनकी बहन हो गई, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो चार एक से कैसे संबंधित है, चार एक से सगी बहन है, ये सब इसके बच्चे हैं पांचों। चार एक से किस प्रकार संबंधित है, तो चार एक से बहन है, चार एक की बहन है। B is the right answer, sister, B is the right answer, बहन आएगा। ए भाई क्लियर हुआ, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, देखो चलो ये थोड़ा सा पॉइंटिंग वाला है, लेकिन फिर भी थोड़ा इंट्रोड्यूस तो कर ही दे। पॉइंटिंग वाला, पॉइंटिंग वाले कब, पॉइंटिंग वाला अब करो, पॉइंटिंग वाले।
देखो, A said to B, A ने बी से कहा, you are the daughter of my wife son in law, तुम मेरी पत्नी के दामाद की बेटी हो। You are the daughter of, तो ए ने बी से कहा है तुम मेरी पत्नी, मतलब बी कह रहा है मेरी पत्नी, बी की पत्नी जो भी है। पॉइंटिंग वाले मुझे लगता है इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट को भी हिंदी में करना चाहिए और हिंदी मीडियम तो हिंदी में करते ही है, हिंदी में आसान होता है। उसने बी ने कहा कि तुम मेरी <coughs> पत्नी, मेरी पत्नी बोला है भाई, बी की पत्नी बना दिया, बी की पत्नी के दामाद, बी की पत्नी के दामाद, अरे पत्नी के दामाद मतलब बी का भी दामाद, दामाद मतलब इनकी एक बेटी, पत्नी डबल लाइन कितना पति पत्नी डबल लाइन होंगी, मेरी पत्नी के दामाद मतलब इसकी बेटी का पति, मेरी पत्नी के दामाद की बेटी हो कौन? तुम। ए ने बी से कहा था, ए सेड टू बी, ए ने कहा था तो ए तो आएगा ना, ए ने कहा था, ए ने बी से कहा, ए ने तो कहा था, ए की पत्नी के दामाद मतलब इसकी बेटी के पति की बेटी हो तुम, कौन? बी। अब बताओ <clears throat> how is B related to A, B का ए से क्या संबंध है? भाई बी की मां के पिता हैं, बी की मां के पिता हैं, बी की मां, बी की मां ये वाली के पिता ये है ए। पूछा किसका है? बी कैसे रिलेटेड है? तो ए की बेटी की बेटी, ए की बेटी की बेटी। How B is, B is granddaughter of A, बेटी की बेटी, बी ए की नातिन है। A is the right answer. बिल्कुल शिव शर्मा है ना, दिव्या भारती, शालिनी, बहुत बढ़िया भी, बहुत बढ़िया, हम्म? क्या बात है, कमाल कमाल। नेक्स्ट, ठीक है, थोड़े पॉइंटिंग वाले कर लेते हैं, ये तो हो चुका। आ जाओ, हो गया, आ जाओ। देखो भाई उसने क्या बोला, पॉइंटिंग टुवर्ड्स ए फोटो फिर लेडी प्रिया सेड, प्रिया ने कहा, ठीक है, वह मेरे भाई, देखो प्रिया के भाई, एक टाइम पे एक रिलेशन पढ़ना ध्यान रखना, एक टाइम पे एक रिलेशन, ठीक है। मेरे भाई, प्रिया कह रही है मेरे भाई के इकलौते बेटे, प्रिया कह रही है प्रिया के भाई, प्रिया का भाई बना दिया, का इकलौता बेटा, इसका बेटा बना दिया, मेरे भाई का इकलौता बेटा, ये की माँ, इसकी माँ मतलब इसके पिता की पत्नी, यानी कि यहां आएगा। एक टाइम पे एक रिलेशन, पहले उसने बोला मेरे भाई, तो मैंने सिर्फ मेरे भाई का ग्राफ बनाया, मेरे भाई का ग्राफ बनाया, के इकलौते बेटे, इकलौते बेटे का ग्राफ बनाया, की माँ, इसकी माँ का ग्राफ बनाया मतलब इसके पिता की पत्नी है, है कौन, वह है, वह। तो उस महिला का प्रिया से किस प्रकार संबंधित है? भाई प्रिया के भाई की पत्नी है, भाभी है। C is the right answer. जो ए बोल रहे थे गए, C is the right answer. ऐसे सी बोल रहे हैं भौजी, हाँ भाभी, भाई भौजी भाभी तो होती है, हैं? भाभी जी घर पर हैं, स्विंग शाइनिंग स्टार, नाम इतना शाइनिंग और ध्यान भाभी पे। चलो डन भाई, चलो नेक्स्ट देखो भाई, क्लियर है भाई, कर लोगे? हम्म? तो भाई एक बात का ध्यान रखना, आप मेरा अकेला रिकॉर्डेड बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, इस बात का भी ध्यान लो। अगर आपको रिकॉर्डेड वीडियोस देखनी है तो आप रिकॉर्डेड बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, मतलब वीओडी नाम से मिलेगा आपको। जैसे रीजनिंग सेक्शन में जाओगे मात्र 699 में अकेला वीओडी बैच भी ज्वाइन कर सकते हो, वही आरजी विक्रम एप्लीकेशन पर, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, eight five zero six double zero double three double nine. कोई भी जानकारी लेनी है, कुछ भी पूछना है तो इस नंबर पर कॉल कर सकते हो, ठीक है। सारी जानकारी आपको इस नंबर पर मिल जाएगी। एक बात याद रखना, मैं 40 डेज चैलेंज लेकर के आ रहा हूँ। 40 डेज चैनल कहाँ पर? Reasoning Guru tricks YouTube channel पे। अभी इस 40 डेज चैनल में हो, चैलेंज में होगा क्या? इन 40 दिनों में, इन 40 दिनों में मैं 40 शॉर्ट्स प्रोवाइड कराऊंगा। उन शॉर्ट्स में 40 ट्रिक्स प्रोवाइड कराऊंगा, ट्रिक्स, रीजनिंग गुरु ट्रिक्स पर ट्रिक्स प्रोवाइड कराऊंगा, ताकि जब आप खाना खाते हो तो भी आप ट्रिक्स एक साथ रिवाइज कर लो। प्लस 40 पाँच पाँच दस दस मिनट की वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। उसमें क्या होगा, उसमें कंसेप्ट्स होंगे चैप्टर वाइज, तो वो यहाँ अगर अपलोड करूँगा तो वो आपको मिलेंगे नहीं, गायब हो जाएंगे इतने वीडियोज़ में। इसलिए यहाँ मैं आपको पढ़ाऊंगा, लेकिन रीजनिंग गुरु ट्रिक्स पर मैं आपको शॉर्ट्स वीडियोस और छोटी वीडियोस के माध्यम से ट्रिक्स प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। उसके साथ साथ जो भी मैंने आपको पढ़ा है ये आपको मिलेगा rankers gurukul ऑफिशियल टेलीग्राम पर, rankers gurukul ऑफिशियल टेलीग्राम पर, ठीक है। यहाँ पर आपको मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपका प्यार ही हमें मोटिवेट करता है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। उसके साथ साथ एक बात और जान लो, आज क्या होने वाला अभी थोड़ी देर में, अभी थोड़ी देर में क्या होने वाला है, अभी थोड़ी देर में आपको rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे आपको अपकमिंग सेक्शन में दिख जाएगा, होम पेज पर ही आपको दिख जाएगा। आपको अभी 8:30 बजे एक क्रांति आने वाली है, रिवॉल्यूशन आने वाला है, तो आपको अभी लाइव रहना है उस क्रांति में, ठीक है। <clears throat> उस क्रांति में आपको सारी डिटेल मिलेगी। किस चीज़ की डिटेल आपको मिलेगी क्रांति में? डिटेल फॉर्मूला ब्रह्मास्त्र की, ब्रह्मास्त्र 2.0 आ रहा है, 2.0 आ रहा ब्रह्मास्त्र। इसका वेट कीजिएगा, मात्र 15 मिनट में पूरी डिटेल में बताई जाएगी ब्रह्मास्त्र सेकंड वर्जन, ठीक है। चलो बाकी मिलते हैं अगली क्लास में शाम को 7 बजे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। परसों मिलेंगे बच्चे, परसों मिलेंगे। कल मेरी बेटी का जन्मदिन है, इसलिए कल मैं उनके सेलिब्रेशन में रहूँगा। मेरी बेटी का पहला जन्मदिन है, उसको विश करना, उसको दुआ देना, वो भी हमेशा खुश रहे, हमेशा कामयाब बने। मैं भी आपके लिए दुआ मांगूंगा। Thank you, love you all, Sai bless you.